हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि कोरोना पेंडेमिक में आप लोग अपने घर में स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। और मैं कामना भी करता हूं ईश्वर से कि आप लोगों को बचा के रखे, सेफ रखे और बिना रूमर्स पे ध्यान देते हुए जब भी मौका मिले आप वैक्सीन ज़रूर लें। ये वैक्सीन आपके हेल्थ के लिए, आपके फैमिली के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव है। मैंने तो दोनों वैक्सीन लिया हुआ है, आप लोगों को भी लेना चाहिए। आज मैं कहानी लेके आया हूँ Majnu ki kahani. Majnu के बारे में आपने बहुत बार सुना होगा, Majnu, Laila Majnu की आपने मूवी भी देखी होगी और सीरियल्स भी टीवी पे देखे होंगे। काफ़ी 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 आज से नहीं, काफ़ी टाइम से बन रहा है। मैंने तो काफ़ी टाइम पहले भी देखा था मूवी, जब भी बचपन में छोटा सा था तो भी rishi kapoor और हीरोइन का नाम तो थोड़ा सा मेरा जीनत अमान थी शायद, मेरे को याद नहीं आ रहा प्रॉपर। Laila Majnu उनकी या रंजीता थी, मेरे को याद नहीं आ रहा प्रॉपर हीरोइन कौन थी। rishi kapoor थे हीरोइन और Laila Majnu मूवी आई थी। बाद में संजीव कुमार साहब का भी एक मूवी में अंदर लव इज गॉड या ऐसे कुछ, तो उस मूवी Laila Majnu के ही ऊपर डिपेंडेंट थी पूरी कहानी। अब ये Laila Majnu थे नहीं थे ये अलग विषय है, हमें उस कहानी से हमें क्या मिलता है वो सबसे बड़ा बात है। अब जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो Majnu थे वो Laila के काफ़ी दीवाने थे और मतलब उनको Laila से बहुत प्रेम था। तो अब मैं जब Laila से अलग हो गए Majnu तो एकदम भिखारी की तरह या जो भी फ़कीर की तरह रास्ते में घूमने लगे। तो उनके राज्य के राजा बड़ा परेशान हुए। काफ़ी लोगों को भेजा कि भाई उसको बताओ कि नहीं यार क्या प्रॉब्लम है, छोड़ दे Laila को भूल के और ये करे लाइफ को, ये अच्छा बात नहीं है, तुम्हारी फैमिली है, माँ बाप हैं, उनके लिए भी तुम्हें ज़िंदगी जीना चाहिए। वो लेकिन जितना भी उसने राजा ने दूत भेजा और जितना भी समझाने के लिए उनको भेजा, लेकिन Majnu को कुछ समझ में आया नहीं। उनको तो Laila ही चाहिए। एक आदमी को आसक्ति हो जाता ना, तो आसक्ति और प्रेम दोनों अलग-अलग चीज़ होता है। अब ये प्रेम क्या होता है? प्रेम एक फ्लो होता है। अभी पानी को, जो पानी बह रहा है, उसको ये नहीं पता है और वो ये भी नहीं पूछता है कि किसको पीना है किसको नहीं पीना है, या किसको पिलाऊंगी या किसको नहीं पिलाऊंगी। उसको ये भी नहीं देखना है कि कौन अच्छा है कौन बुरा है। उसके लिए जो भी पानी वो नदी के तालाब सरोवर में आ गया पानी पी लें, उस वो सबको उसी खुशी से उसी मिठास अपना देगी, उसके लिए कोई भेदभाव नहीं है। तो ये होता है प्रेम। आसक्ति क्या होता है? हम अट्रैक्ट हो जाते हैं। अभी इंग्लिश में एक शब्द है, उसका व्याख्या बहुत करूंगा तो शायद आसक्ति और अट्रैक्शन में भी बहुत अलग हो जाएगा विषय, कि हम जो चीज़ नहीं है वो चीज़ उसमें ढूंढ लेते हैं। अभी आपके पास आसक्ति ये भी हो सकता है कि आपके घर में कोई टूटा हुआ सामान भी पड़ा है, लेकिन अगर आपको फेंकना हो ना तो आपको एक लगेगा कि अरे यार क्यों फेंक रहे हैं इसको, मतलब आपको एक लगाव सा महसूस होगा, फेंकने में दुख होगा, जबकि आपके लिए उसका कोई वैल्यू नहीं है। कपड़े छोटे हो जाते हैं आपके घर में, जूते छोटे हो जाते हैं, कोई कपड़ा अगर मान लीजिए छोटा, घर में कितने कपड़े हैं, आप बच्चे भी बड़े होते हैं, आप भी कई कपड़े हो जाता है कि आप मोटे हो गए तो कपड़ा आप में नहीं आ रहा है, लेकिन आप जब बोलोगे किसी को दे दो ना तो आप दस बार सोचोगे अरे यार रखो या देखेंगे बाद में, यही बोलोगे। बच्चों को भी बोलोगे अच्छा ठीक है उसको देख लेंगे किसी को देने के लिए। तो ये आदमी का टेंडेंसी होता है। लेकिन प्रेम अलग है। अभी फूल की खुशबू है, उसको उससे मतलब नहीं है कौन सूंघने जा रहा है या किसके लिए। उसको ये नहीं बता रहा कि मैं अगर रणधीर के लिए इसकी खुशबू देना है, फलाने के लिए नहीं देना है, ऐसा नहीं है। सबके लिए उसका वही खुशबू रहेगा जो आप लेना चाहते हो। तो Majnu साहब बाद में काफ़ी सलाहकार भेजने के बाद भी Majnu साहब को इस बात का दिलासा कोई नहीं दिला सका कि भाई आप, आप ज़िंदगी को छोड़ो, इस तरह मत करो और लाइफ को आगे मूव ऑन, एक अंग्रेजी वर्ड है ना आजकल चलता है मूव ऑन, तो उससे बाहर निकलो। लेकिन Majnu साहब को कुछ हुआ नहीं। बाद में राजा बोले कि चलो मैं ही बात करता हूँ। तो राजा बोले कि एक काम करो, अरे Majnu आपको क्या प्रॉब्लम है? तो उन्होंने बोले कि मेरे को आप क्यों नहीं आप इससे बाहर निकलते, आपको मैं एक से एक लड़की दिखाता हूँ। उन्होंने क्या किया, राज में से जितनी सुंदर लड़कियाँ उनको हो सकती थी उनको बुलाया, उनके सामने परेड कराया। तो Majnu बोले कि अरे ये तो Majnu, उन्होंने बोला कि भाई ये तो Laila के पैर के बराबर भी नहीं है, नाखून के बराबर नहीं है। ला, तो राजा नाराज़ हो गया, बोला ये मतलब Laila Laila इनके पैरों के धूल के बराबर नहीं है, तुम पता नहीं क्यों Laila के पीछे पड़ा, Laila कुछ नहीं है।
लेकिन उन्होंने बोला जो देखने वाले आंखें आपके पास नहीं है, क्योंकि जो लैला में सुंदरता है वो, वो आंखें मेरे पास है, आपके पास नहीं है, इसलिए आपकी उसकी सुंदरता दिखाई नहीं देती। ये कोई भी राज्य में कोई भी लड़की मेरे को आज तक नहीं दिखी जो लैला को हरा सके सुंदरता में, या जो बोले बोल सके आप। तो कहने का मतलब है कि जब कितना भी समझा गया उनको कि भाई आप लड़की दिया, लड़की मुलवाया, पूरे सुंदर से सुंदर लड़कियां उनको अवेलेबल कराया गया, लेकिन वो बोले कि नहीं भाई मेरे को कुछ भी हो जाए मेरे को तो लैला ही चाहिए। और लाला, अब मैंने ये कहा, ये ऐसा इंसिडेंट इसलिए सुनाया आपको कि जब आदमी को आसक्ति हो जाती है, अट्रैक्शन हो जाता है, तो उसको कुछ भी नहीं दिखाई देता। आप कितना भी समझा लो किसी आदमी को, किसी को सिगरेट में अट्रैक्शन दिख जाएगा तो आप कितना भी समझा तुम्हारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, वो मानेगा नहीं, उसको लगेगा कि ये सही है। ये आप कितना भी कर लोगे, आप उनको समझा नहीं सकते कि ये आपके लिए अच्छा नहीं है, बेहतर नहीं है, क्योंकि एक उसके प्रति उनका लगाव है। वो जब तक वो आदमी खुद फील ना करे और अपने अंदर जाके अपने चेतना से अपने अंदर झांक के ना देखे कि अरे मैं क्या कर रहा हूँ, ये मेरा कर्म है, ये मैं कैसा कर रहा हूँ, तो बंदे को समझ में नहीं आएगा। आपको कोई भी कार्य करने के लिए, सीखने के लिए पहले आपको ये मानना पड़ेगा कि मैं वो नहीं जानता हूँ। मान लो आप साइकिल चलाना सीखने जाना चाहते हो तो आपको पहले मानना पड़ेगा कि मैं साइकिल चलाना नहीं जानता हूँ, तभी सीखने जाओगे ना। आप पहले से मान के बैठे हो कि मैं साइकिल चलाना जानता हूँ तो आपको कोई नहीं सिखा सकता। तो पहले आपको मानना पड़ेगा, उस, उस लेवल पे, उस पोजीशन पे जाना पड़ेगा कि पहले एक्सेप्टेंस, एक्सेप्टेंस एक चीज़ होती है कि आप एक्सेप्ट करो कि ये आप नहीं जानते। अब आँख का काम क्या है, मैंने बहुत पहले भी वीडियो बनाया था कि स्वधर्म होता है हर चीज़ का। आँखों का भी धर्म क्या होता है, देखना, वस्तु स्थिति को देखना, उसका उतना ही काम है। कान का काम क्या है, सुनना। लेकिन आँख अगर बोले ये सुंदर है, ये खराब है, ये अच्छा है, ये आँख का काम नहीं है। आँख का काम सिर्फ इतना है कि वस्तु स्थिति को बताना कि वस्तु की स्थिति क्या है। कान क्या है, शब्दों को बताना। अब वो गाली है, अच्छा है, वेद का ज्ञान है या किसी संगीत का ज्ञान है, संगीत की आवाज़ है, वो उसको नहीं पता, वो तो शब्द सुन रहा है।
हम क्या होते हैं, जब व्याख्या करने लगते हैं, जब उसमें व्याख्या आ जाती है, आप आंख का काम तो केवल उसका देखना होता है, लेकिन उसमें जब व्याख्या जोड़ते हैं, जब उसका व्याख्या करने लगते हैं, जब हम अंदर से हमारी भावनाएं, भावनाओं की भी क्या, भावना एक अलग चीज़ होती है, भावनाओं की भ्रांति भी अलग चीज़ होती है। तो भावनाओं की जो भ्रांति होती है, मैं कभी इस पे वीडियो बनाऊंगा कि भावना और भावनाओं की भ्रांति में क्या अंतर है, लेकिन चूंकि इसमें स्टोरी नहीं बना पाऊंगा, सोचना पड़ेगा थोड़ा सा। कोई अगर सवाल पूछे तो मैं उसको बता सकता हूँ कि भावनाओं और भावनाओं की भ्रांति में क्या अंतर है। क्यों भावनाएं भावनाओं की भ्रांति से अंतर है। हम जो बोलते हैं ना, हमारे बहुत इमोशनल है, हम बहुत भावना होकर रोने लगे, ये भावनाओं की भ्रांति है। अब जैसे आप मान लो किसी के घर में कोई मर गया, किसी का देहांत हो गया, आप लड़का हो या लड़की, अपनी माँ के लिए लगे रोने, अरे बाप रे, उसको देखोगे आप बोलेंगे मेरे को तो आ, मैं मेरे को बेहोश हो गई, मैं गिर गया, इतना रोना आ गया, इतना दुख हो गया। आप उसमें से बोल दो अरे यार आपको तो पैसे में हिस्सा नहीं मिलेगा, उसका भाव, उसका पूरा भावना गायब हो जाएगा। जो बोल रही थी कि माँ के बगैर मैं जी नहीं सकती, माँ नहीं है तो मैं मर जाऊंगी, अगर बोलोगी उसमें जो माँ ने पैसा छोड़ के गई है, जो भी गहना छोड़ के गई है, उसमें कोई इसका हिस्सा नहीं है, उसकी सारी भावनाएं दो मिनट में गायब हो जाएगी। इसलिए बोलता हूँ ये भावनाओं की भ्रांति है जो हम खुद में पैदा करते हैं। हमारे में भावनाएं होती नहीं हैं, हम भावनाओं की भ्रांति में जीते हैं। तो ये भावनाओं की भ्रांति है। तो जब हम आंखों से व्याख्या करते हैं ना, तो हम भावनाएं जोड़ देते हैं, जो सो कॉल्ड भावनाओं भावनाएं बोलते हैं, लेकिन भावनाओं की भ्रांति है, भ्रम है, उसको जोड़ देते हैं, उससे हमें उस मोह में पड़ जाते हैं। और जब मोह में पड़ जाते हैं तो हमारा जो बुद्धि होता है वो काम करना बंद कर देता है, हम सोने लगते हैं, हम अपनी चेतना का उपयोग नहीं कर पाते, हम उसकी बात नहीं सुनते हैं, हम एक अलग ढर्रे पे चले जाते हैं, एक अलग रास्ते पे निकल पड़ते हैं, जो रास्ता हमें तकलीफ और दुख ही देता है। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि आप जो देखते हो उसको ही देखो, व्याख्याएं में मत फंसो, जीवन को देखने में लगाओ।
इंफॉर्मेशन में लगाओ। जैसे आप न्यूज़ है, आप न्यूज़ देखते हो, लेकिन जब व्याख्या करने लगते हो तो आप पार्टिसिपेट करने लगते हो, एक ओपिनियन हो गया आपका। लेकिन न्यूज़ आपके पास आया, वो न्यूज़ एक न्यूज़ हो गया, एक बंदा यहाँ पे एक घटना घटी। लेकिन जब आप ये बोलते हो कि घटना ये गलत घटी, अच्छी घटी, ऐसा नहीं होना चाहिए, तब आपकी व्याख्या होने लगी। जब तक आप दृष्टा हो तो प्रॉब्लम से दूर हो। जैसे ओपिनियन मेकर हो गए ना, ओपिनियन मेकर, तो आप दुखों के रास्ते में चलने लगे। कोशिश करो उससे दूर रहने के लिए। धन्यवाद दोस्तों, ये वीडियो यहीं पे अंत करते हैं। और मैं जाते जाते बोलूँगा कि प्लीज़ ये वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें मेरे चैनल, और लाइक करें, कमेंट करें, डिसलाइक भी करें, जैसा मर्जी हो करें। तो और बेल आइकन दबाएं, जैसा मैं वीडियो बनाता हूँ अक्सर आपके पास आएगा पहली बार। तो धन्यवाद, गुड नाइट।